हेलो दोस्तों, welcome to SM Infotech. दोस्तों, क्या आप लोग आपका कंप्यूटर में xodo app को ओपन करने के बाद ये ऑटोमेटिकली शट डाउन हो रहा है? जब आप लोग आपका विंडोज़ का लाइसेंस को रिएक्टिवेट करोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का प्रॉब्लम शो हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका ही सोल्यूशन बताऊंगा। दोस्तों, अगर आपको xodo app के बारे में संपूर्ण ज्ञान प्राप्त करना है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैं xodo app का संपूर्ण ज्ञान का एक वीडियो का लिंक दे रहा हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट करना। दोस्तों, प्रॉब्लम का सोल्यूशन के लिए आप लोग सबसे पहले आपका विंडोज़ बटन में क्लिक कीजिए। देन आपका विंडोज़ का जो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है उसको क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में ले जाएगा। आप लोग इस इंश्योर रखना कि आपका नेटवर्क यानी कि इंटरनेट ऑन है। उसके बाद आप लोग xodo लिख के यहाँ पे सर्च करना। xodo लिख के सर्च करने के बाद आपको xodo app में ले जाएगा। xodo app में जाने के बाद आपको इधर कुछ इस टाइप का एरर शो करेगा। देन आपको राइट साइड ऊपर डाउनलोड्स ऐप्स का जो आइकॉन है उसमें क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद इधर से आपको xodo app को ढूंढ लेना है। xodo app को ढूंढने के बाद राइट साइड जो क्रॉस का सिंबल है उसमें आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इधर से बैक कर देना है। बैक करने के बाद कुछ देर वेट करना है। वेट करने के बाद आप लोग देख पाओगे इधर से आपका xodo app डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद आपको इधर से लॉन्च में क्लिक करना है। लॉन्च में क्लिक करने के बाद आप देख पाओगे आपका xodo app पहले जैसा हो चुका है। आपका xodo app ओपन हुआ और उसमें बहुत सारे पीडीएफ जो आपने पहले से ही आपका कंप्यूटर में सेव करके रखे थे वो सब कुछ शो करेगा आपको यहाँ पे। मैं आपको फिर से बैक करके दिखा देता हूँ ये xodo app working है कि नहीं, ये xodo app ओपन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोग अभी तक मेरे वीडियोज को देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस तरह का आपका हेल्पफुल वीडियोज मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ और इस वीडियोज को बनाने के लिए बहुत मेहनत लगता है।